हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Dharm gyan ka marg में। आज हम बात करेंगे रामलला की प्राण प्रतिष्ठा का शुभ अवसर जल्द ही आने वाला है। भक्त अपने आराध्य के स्वागत के लिए तैयार हैं और प्राण प्रतिष्ठा की तैयारी में जोरों शोरों पर हैं। हम सभी बस इसी इंतजार में हैं कि रामलला मंदिर के भीतर विराजेंगे और हमें दर्शन का अवसर मिलेगा। लेकिन अपने घर में हम कैसे पूजा पाठ करेंगे और कैसे रामलला की स्वागत करेंगे और अपने घर में भी हम उनका आगमन बनाएंगे, कितने कितने दीप जलाएंगे, क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे, सभी महत्वपूर्ण बातें इस वीडियो में हम लोग जानेंगे। तो वीडियो को आप लोग अंत तक लास्ट तक जरूर देखिएगा, जिससे कि आपको सारी जानकारी समझ में आ जाए क्या करना है क्या नहीं करना है। और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए आप लोग अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट बॉक्स में जय श्री राम जरूर लिखिएगा इनकी कृपा पाने के लिए। दोस्तों, प्राण प्रतिष्ठा के लिए भय समारोह का आयोजन किया जा रहा है और हम सभी भक्ति में सराबोर हैं। यह आयोजन रामलला की मूर्ति के अभिषेक का प्रतीक है, जो भगवान राम की दिव्य उपस्थिति का प्रतीक है। जहां एक तरफ अयोध्या में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा की धूम होगी, वहीं अगर आप उसी दिन अपने घर पर भी पूजन करना चाहते हैं तो हम आपको कुछ ऐसी बातें आज बताएंगे जिससे आप घर पर रामलला का पूजन कर सकते हैं। जैसे कि रामलला की मूर्ति या छवि, पूजा की थाली, अक्षत, हल्दी, कुमकुम, चंदन, फूल मालाएं, धूप बत्ती, पूजा के लिए घी का तेल, घी या तेल, तिल का तेल, प्रसाद के लिए फल और मिठाइयाँ, आरती के लिए कपूर और फूल बाती, घंटी या सामग्री आपको चाहिए। बस थोड़ी सी सामग्री में भी आप रामलला को खुश कर सकते हैं। यानी कि राम जी के आगमन अपने घर पर भी आप उनके आगमन को बढ़ावा दे सकते हैं और उनकी पूजन कर सकते हैं। आपको घर पर प्रभु श्री राम का पूजन करने के लिए कुछ विशेष बातों का ध्यान रखने की ज़रूरत है। चलिए जानते हैं इसके बारे में विस्तार से। आप लोग वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। रामलला के प्राण प्रतिष्ठा वाले दिन यानी कि 22 जनवरी को हम सभी सबसे पहले अपने घर के मंदिर की अच्छी तरह से सफाई एक दिन पहले करेंगे। 21 जनवरी को हम लोग अपने घर की अच्छी तरह से पहले सफाई करेंगे, कोने-कोने की सफाई करेंगे, इसलिए कि हमें राम जी का आगमन बढ़ाना है, यानी कि राम जी को अपने घर पर बुलाना है। ध्यान रखिए कि मंदिर में कोई भी फटी पुरानी तस्वीर, कागज या अन्य सामान नहीं होना चाहिए। इस दिन सबसे पहले मंदिर की सभी तस्वीरें और मूर्तियों को बाहर निकालें और फिर उन्हें अच्छी तरह से साफ कर लें। मंदिर की छोटी बड़ी तस्वीर की साफ कपड़े से पोंछें और इसकी धूल अच्छी तरह से आपको साफ करना है।
जिन मूर्तियों को स्नान कराना संभव है, जैसे धातु से बनी मूर्तियाँ को स्नान कराएँ और साफ करें। वहीं अगर कुछ ऐसी मूर्तियाँ हैं जिन्हें पानी से स्नान नहीं कराया जा सकता है, उन्हें आप साफ कपड़े से पोंछ लें। मुख्य रूप से रामलला की मूर्ति या तस्वीर की अच्छी तरह से साफ सफाई करें। ऐसा करने से आपके घर में सकारात्मक ऊर्जा का वास होगा। घर के मंदिर की सफाई करने के बाद पूजा के पूर्ण स्थान को भी अच्छी तरह से साफ करें। इसके लिए ध्यान रखें कि आपको घर के हर एक कोने की अच्छी तरह से सफाई करनी है और घर के ईशान कोण को अच्छी तरह से साफ करना है। अगर आपके घर का मंदिर ईशान कोण पर स्थित है तो इस स्थान को ठीक से साफ करें। पहले पूजा के लिए तैयार करें। पूजा स्थान को साफ करने के साथ खुद की सफाई पर भी ध्यान देना जरूरी है। ध्यान रखें कि पूजा से जुड़ी किसी भी अनुष्ठान के लिए आप सबसे पहले स्नान करें और साफ वस्त्र धारण करें और उसके बाद पूजा की पूर्ण सामग्री को एक साफ जगह पर रखें और मंदिर में रामलला की मूर्ति को एक चौकी पर बैठाएं। अगर आपके घर में रामलला नहीं है और राम दरबार है तो उन्हें एक साफ चौकी पर पीला कपड़ा बिछाकर स्थापित करें। तस्वीर को अच्छी तरह से साफ करें और उस पर चंदन लगाएं। तस्वीर को चंदन लगाने के बाद रामलला का पूजन शुरू करें। पूजा आरंभ करने से पहले हथेली में जल लेकर संकल्प करें। मूर्ति के सामने बैठ जाएं और आंखें बंद कर लें। प्रभु श्री राम को अक्षत, चंदन, कुमकुम और फूल चढ़ाकर पूजा शुरू करें। पवित्र वातावरण बनाने के लिए ते, तेल या घी का दीपक आप अगरबत्ती, धूप बत्ती आप जलाएं। अगरबत्ती की जगह आपको धूप बत्ती जलाना चाहिए और श्रद्धा भाव से पूजन करें। जो भी है आपके पास उपलब्ध, जो भी सामग्री है, उतना ही सामग्री से आप इस दिन पूजा जरूर करें। यदि आपके घर में रामलला की मूर्ति नहीं है तो आप 22 जनवरी के शुभ अवसर पर नई मूर्ति घर लाएं। नई मूर्ति या नई प्रतिमा, फोटो कुछ भी आप ले आ सकते हैं। राम दरबार का फोटो आप लाएं, जैसे आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। तो घर लाएं और अभिजीत मुहूर्त में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा जो है, प्राण प्रतिष्ठा वाले दिन घर के मंदिर में करें। यह समय नई मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा के लिए सबसे शुभ है, क्योंकि इसी समय अयोध्या के राम मंदिर में भी राम जी की प्राण प्रतिष्ठा होने वाली है। मूर्ति स्थापित करने के बाद मूर्ति में दिव्य उपस्थिति को आमंत्रित करने वाले मंत्र विधि पूर्वक आप पढ़ें। यदि आपके घर में रामलला की मूर्ति है तो सबसे पहले उस मूर्ति का जल अभिषेक करें और पंचामृत से स्नान कराएं। इसके बाद एक बार फिर मूर्ति को जल से स्नान कराएं। मूर्ति के सामने घी का दीपक प्रज्वलित करें और प्रभु श्री राम की आरती जरूर करें। कोशिश करें कि परिवार के सभी लोग मिलजुल कर इस दिन पूजन करें, जिससे समृद्धि बनी रहेगी और प्रभु का आगमन घर में होगा। भक्ति भाव से राम जी की आरती जरूर गाएं। परिवार के सभी सदस्य मिलकर जब पूजन करते हैं और आरती गाते हैं तो इससे क्या होता है कि परिवार में एकता बढ़ती है और हमारा परिवार खुशहाल रहता है। तो इस दिन आप लोग कोशिश करें कि पूरे परिवार मिलकर पूजन करें और मिलकर आरती गाएं। रामलला को भोग के रूप में आप फल मिठाई तो अर्पित करें, साथ ही आप इस दिन आटे की पंजीरी, पंचामृत और खीर का भोग अवश्य लगाएं। भोग को राम जी की मूर्ति के आगे रखें और ग्रहण करने का आग्रह करें। जैसे कि उसमें थोड़ा सा तुलसी पत्र जरूर रखें भोग में। और भोग राम जी जो हैं, राम जी हों, विष्णु जी हों, नारायण जी या भगवान कृष्ण जो हैं, ये तीनों एक ही हैं। ये बिना तुलसी पत्र के ये कोई भी भोग स्वीकार नहीं करते हैं। तो इसमें तुलसी पत्र आप लोग अवश्य डालें। उसके बाद आप भगवान को बुलाएं, आग्रह करें, जैसे कि आप गाएं, मेरे राम आइए प्रभु राम आइए, श्री राम आइए, प्रसाद का भोग लगा जाइए। ऐसे करके हमें भगवान को बुलाना है और प्रसाद पूरे घर के, उसके बाद भोग लगाने के बाद प्रसाद को पूरे घर के लोगों और परिवार के लोगों में वितरित करें। उसके बाद इस विशेष दिन पर कपूर जलाएं और पूरे घर में इसका धुआं जाने दें। इसके साथ ही आप शाम के समय पूरे घर में दीपक जलाएं और दिवाली की तरह खुशियां मनाएं। इस दिन संध्या काल में मुख्य द्वार पर घी का दीपक जरूर जलाएं। इसे प्रभु श्री राम के आगमन का प्रतीक माना जाता है। आप अपने समर्थ अनुसार जितना भी दीप जलाना चाहते हैं, जिस तरह की हम दीपावली पर जलाते हैं लक्ष्मी पूजन के दिन, उसी प्रकार से हमें रामलला की आगमन के लिए यानी कि 22 जनवरी को आप जितना दीप जला सकते हैं उतना दीप जलाइए। आप अपने समर्थ अनुसार दीप जलाएं। मुख्य द्वार पर दीपक जरूर जलाएं, वहां पर रंगोली जरूर बनाएं भगवान के आगमन के लिए। ऐसा अगर हम हम सभी को करना चाहिए, सभी के घर में ऐसा होना चाहिए 22 जनवरी को। दोस्तों, दीपक जलाएं और दिवाली की तरह खुशियाँ हम लोग मनाएंगे। इस दिन संध्या काल में मुख्य द्वार पर घी का दीपक आप दोनों तरफ जरूर जलाएं। उसके बाद आप जितना दीपक चाहें तिल के तेल का आप वहाँ पर जलाएं, रंगोली बनाएं, वहाँ पर भी आप दीपक जरूर जलाएं। इसे प्रभु श्री राम के आगमन का प्रतीक माना जाता है। यदि आप रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के दिन जो मैं बता रही हूँ इस प्रकार से अगर करते हैं, पूजन करती हैं, तो आपके घर में सदैव खुशहाली बनी रहेगी और समृद्धि, सुख समृद्धि आएगी आपके घर में। कभी धन्य धान्य की कमी नहीं होगी। तो कोई ज़रूरी नहीं है कि हमारे पास बहुत सारा सामग्री होगा तभी हम पूजन करेंगे, ऐसा भाव अपने मन में नहीं रखना है। आपके पास जो भी समर्थ है इस दिन आप लोग भगवान श्री राम की पूजा पाठ जरूर करें और जितना भी समर्थ है आपके पास उतना आप दीप जलाएं, लेकिन ज़रूर जलाएं। उम्मीद करती हूँ कि यह वीडियो आपको पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट बॉक्स में जय श्री राम जरूर लिखिएगा। फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद।